UTTAR PRADESH में योगी आदित्यनाथ टू की सरकार का आज पहला बजट आया है और 6 लाख करोड़ से ज्यादा का बजट आज सदन में पेश किया गया है। बात करते हैं Om Prakash Rajbhar जी से, सुहेलदेव समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और विधायक भी हैं। सर, बजट आया है, बता रहे हैं कि बहुत सर्वांगीण विकास होने वाला है UTTAR PRADESH का इस बजट के माध्यम से।
हताशा और निराशा का बजट है। आम आदमी को इससे कुछ नहीं मिलना है। इनका बड़ा ढिढोरा पीटा जा रहा है, कोई नई बात नया बजट लेके नहीं आए हैं। ये 21-22 का बजट ले आए थे, बहुत उस समय ढिढोरा पीटे थे। आज वही ढिढोरा सुना रहे थे कि 21-22 में एक करोड़ छाछठ लाख बच्चों का प्राइमरी में नामांकन कराया। अब 22-23 में लक्ष्य रखा है कि 2 करोड़, मतलब 34 लाख बच्चों का नॉमिनेशन नहीं हुआ था अभी, अब 22-23 में कराएंगे। शिक्षा के साथ खिलवाड़ है बच्चों के साथ। महंगाई कैसे कम हो इस पे बजट में कोई व्यवस्था नहीं है। ढिढोरा पीट रहे हैं बहुत। 18% आबादी निषाद, बिंद, केवट, मल्लाह, कश्यप, माझी, मझवार, तुरहा, तुरैया की है। इतना भारी भरकम बजट है कि 4 करोड़ रुपया मिला है विकास के लिए। नाव खरीदो, मछली का बच्चा खरीदो, तालाब साफ कराओ, 4 करोड़। <laughs> इतना भारी भरकम बजट, 18% आबादी। ये निषाद, बिंद, केवट, मल्लाह, कश्यप, माझी, मझवार गया था आरक्षण लेने, आरक्षण के नाम पर वोट दिया है। 5 साल बीत जाएगा, आरक्षण नहीं मिलेगा, हम अभी गारंटी के साथ कह देता हूं। 5 साल में निषाद, बिंद, तुरहा, तुरैया, माझी, मझवार, कश्यप को आरक्षण नहीं मिलेगा। ये इसी तरह बाजा बजाते रहें। और 4 करोड़ मिला है, झुनझुना थमा दिया है। उसी तरह आइए, इनके बड़ा ढिढोरा पीट रहे थे पिछली सब पिछले बजट में पूर्वांचल पर। 6 महीना हुआ है बने बने 6 महीना उद्घाटन हुए हो गया। 1000 से ज्यादा चकती लग चुकी उस सड़क पर। इतना बढ़िया बना है कि छह एक हजार से ज्यादा चकती लग गई 6 महीने में। अभी जब पानी से और डामर से भेंट होता है तो दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं। बरसात होगा ना तो इधर से जो गाड़ी लेके जाई तो पटा से गब, गब से भीतर चल जाई, वो पता ना लगे कि कहाँ चली गया। ये बजट जो है शुद्ध रूप से हताशा और निराशा का बजट है। इस बजट से आप देखिएगा कि शहरों में पहले दूध मंडी, गल्ला मंडी, सब्जी मंडी लगती थी, अब लेबर मंडी लगती है। क्या इस बजट से वो लेबर मंडी हट जाएगी? उस गरीब कमजोर को क्या मिलेगा? ये पिछड़े दलित वंचित को क्या मिलेगा? अल्पसंख्यक को क्या मिलेगा उससे? जिनको मिलता है उन्हीं को मिलेगा।
तो इस बजट से कुछ नहीं है। ये सन बावन से चुनाव हो रहे हैं। जो पार्टी सत्ता में आती है वो अपना बजट पेश करती है और ये अनवरत एक प्रक्रिया है। आज ये सत्ता में है, ये बजट पेश किए हैं पहले साल का अपना, दूसरे टर्न के पहले साल का। आप देखिएगा इसी तरह पांच साल में ऐसा ऐसा भौकाल बनाएंगे, लेकिन पोल खुलती जाएगी।
कल सदन में आप भी मौजूद थे, काफी हॉट टॉक हुई है, उसको लेकर क्या कहेंगे आप? क्योंकि केशव प्रसाद मौर्य आज भी कह रहे हैं कि मैं गरीब का बेटा हूं, मेरा उपहास किया गया और मेरे पिताजी का नाम लिया गया, मेरे पिताजी इस दुनिया में नहीं है।
कि जब सच कहा जाएगा तो लोगों को बुरा लगेगा। मालिक लोग सुग्गा जिलाते हैं, उसको पढ़ाते हैं सुग्गा को, सीताराम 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 सीताराम, तो वो मालिक का सुग्गा बोलता है सीताराम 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 सीताराम। मालिक बोलता है चार बार तो बोलता है आठ बार। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में पिछड़ों और दलितों का हिस्सा लूटा गया, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट आई, मुख्यमंत्री ने भी मान लिया, अड़सठ हजार भर्ती करने की बात भी कह दी, आदेश भी हो गया, एक भी भर्ती नहीं हुई। क्या उस पर बोलने की हिम्मत है किसी भारतीय जनता पार्टी के पिछड़े दलित नेता को? अड़सठ हजार पांच सौ का मामला हो, बारह हजार चार सौ साठ का मामला हो, किसी की हिम्मत है बोलने की? आज UTTAR PRADESH में सत्रह सौ थाने हैं, पचहत्तर जिले, अठारह कमिश्नरी। क्या पिछड़े समाज के लोगों को हिस्सेदारी उसमें मिलेगी? है बोलने की हिम्मत? आज पिछड़े समाज के ऊपर पिछले साल सात लाख बच्चों को छात्रवृत्ति शुल्क प्रतिपूर्ति नहीं मिली, हिम्मत है बोलने के लिए उस पर? आज हाई कोर्ट ने आदेश तो दिया है कि भर राजभर जाति को दो महीने के अंदर, ग्यारह तीन दो हजार बाईस का आदेश है हाई कोर्ट का, कि दो महीने के अंदर अनुसूचित जनजाति में शामिल करके सूचना दे। दो महीना बीत गया, सरकार एकदम सो, सो रही है। ये आदेश हाई कोर्ट का आदेश है, मेरा आदेश नहीं है। जिस तरह बीस मई दो हजार सत्रह को आदेश आया कि सत्ताईस परसेंट आरक्षण का वर्गीकरण कर दिया जाए, वर्गीकरण करने के लिए सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट बनी, रिपोर्ट भी है, उसके लिए बजट नहीं है सरकार के पास, और भारी भरकम बजट है। ये हताशा और निराशा का बजट है। आम आदमी को कुछ नहीं मिलना है। और आम आदमी को क्या चाहिए? रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, दवाई। फ्री इलाज देने का कोई व्यवस्था नहीं, फ्री शिक्षा देने की कोई व्यवस्था नहीं है, महंगाई से निजात दिलाने की कोई व्यवस्था नहीं है। जातिवार जनगणना के लिए एक रुपया नहीं है बजट में। जब जातियों की गिनती नहीं होगी तो जातियों को हिस्सा कैसे मिलेगा? उसके लिए बजट नहीं है। इस नाते ये पिछड़े, दलित, वंचित आम आदमी के लिए भैया इस बजट में जब तक जातिवार जनगणना नहीं होगी तब तक हिस्सा मिलने वाला नहीं है।
कल की घटना जो हुई उसको कैसे देखते हैं आप? उस पर नहीं बताया आपने, किसकी गलती मानते हैं आप?
जब जब पिछड़े दलित के हक की बात होगी तब तब ये पिछड़े दलित समाज के लोग जो दुश्मन है, जो हिस्सा ना मिले, ऐसे लोग सामने आकर के लड़ाई करेंगे।
केशव जी दुश्मन है इसका मतलब।
पिछड़े समाज के अगर हितैषी होते तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में घोटाला हुआ है, आप पूछ लीजिएगा क्या उस पर जवाब दी है उनका, पूछ लीजिएगा कि Om Prakash Rajbhar कह रहे थे और क्यों कह रहे थे। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट है कि 27% आरक्षण और 22.5% लूटा गया। क्या जवाब आया सरकार का? मुख्यमंत्री ने आदेश भी दिया, आज तक एक भर्ती नहीं हुई, ले जाके कोर्ट में लटका दिया है जवाब। 1700 थाने में हिस्सेदारी मांगने की हिम्मत है? खाली वो भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, समाज को धोखा लोग दें, समाज को हिस्सेदारी दिला में तब हम बोले कि नहीं हाँ भाई इन्होंने दिलाई।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना Om Prakash Rajbhar जी को बजट पे काफ़ी नाराज़ हैं और साफ तौर पर इनका ये कहना है कि पिछड़े दलितों को तमाम चीज़ों से वंचित करा गया है और इस बजट में भी गरीबों के लिए कुछ नहीं है। ये पाँच साल तक इसी तरह से बजट आते रहेंगे और ज़मीनी हकीकत इसके उलट होगी। कैमरामैन गिरीश के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।